हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? और हम चल दिए हैं आज घूमने के लिए। तो घर पे हो रहे थे बोर, सोचा क्या करें तो चल दिए घूमने के लिए। और ये है देहरादून में रेस्टोरेंट एरोदून। ये पूरा एरोप्लेन के अंदर है यहाँ पे खाने का। और दिखाते हैं आपको देहरादून का सबसे बड़ा मॉल। देहरादून का क्या है, उत्तराखंड का भी सबसे बड़ा मॉल है। देखिए कितना बड़ा है। और सबसे स्पेशल बात, यहाँ पे टाइम जोन खुल रहा है, यानी कि सेंट्रियो मॉल के अलावा अब इस नए मॉल में, जिसका नाम है मॉल ऑफ देहरादून, यहाँ पे भी टाइम जोन है। तो जल्द ही ये कंप्लीट होगा तो हम यहाँ पे जाएंगे, विज़िट करेंगे और आप सबको भी दिखाएंगे। और ये देखिए यहाँ से दिख रहे हैं पहाड़, बहुत सुंदर लग रहा है यहाँ का सीन। और हम पहुँच गए थे डोईवाला एक्सप्रेस वे पे। ये काफ़ी लंबा एक्सप्रेस और अच्छा एक्सप्रेस वे है। तो फिर आगे मिली हमें गन्ने की शॉप। तो गन्नू ने कहा कि गन्ने का जूस पीना है, तो हम आ गए थे यहाँ पे। तो बन रहा है गन्ने का जूस और यहाँ गन्ने कम डंडी ज़्यादा लग रही है। इतने पतले पतले गन्ने थे इसके, देखिए कितने पतले गन्ने थे। फिर भी हमने सोचा चलो गन्नू मांग रहा है तो पी लेते हैं, तो हमने लिया जूस। तो आ गया था, ये देखिए यहाँ पे गन्नू पी रहा है जूस। उसके बाद हम पहुँच गए थे अपनी डेस्टिनेशन पे और गन्नू के डैडी अपना कुछ काम कर रहे थे। सो गन्नू यहाँ पहुँच गया था पार्क में, यहीं पास में पार्क था। तो यहाँ पे ये झूला झूल रहा है और इसको मिल गई थी वहाँ पे, इसको एक फ्रेंड मिल गई थी। तो वहाँ पे इन दोनों ने काफ़ी इंजॉय किया। फिर काम ख़त्म करने के बाद हम पहुँच गए थे डीआईवाई। तो मिस्टर डीआईवाई खुला है haridwar में, तो हम फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा था, रीज़नेबल प्राइस भी थे। और फिर उसके बाद हम लोग गए करिश्मा बाज़ार। तो हो चुका था टाइम वापस जाने का। तो ये देखिए नाइट व्यू कितना अच्छा लग रहा है, हर की पैड़ी का सीन। तो आगे बने रहिए हमारे साथ और नए व्लॉग्स के लिए। और दिखाते हैं आपको मैंने क्या परचेजिंग की थी। ये मैंने लिया था वहाँ से डीआईवाई से छोटा सा बास्केट, और ये लिया था मैंने अपना हेयर बैंड, बहुत क्यूट था ये। और लिया था कुछ गन्नू के लिए। और ये है सोप, कभी ट्रैवलिंग करनी हो तो हैंड सोप। और ये लिए थे मैंने सॉक्स अपने और गन्नू के लिए। गन्नू की स्लाइम ली थी ये, और लिया था उसके लिए पेंसिल बॉक्स, क्योंकि अब वो जाएगा न्यू क्लास में तो उसके लिए लिया था न्यू बॉक्स। तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। बाय।